ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is Deewangi and this story is begin from chapter 53 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक तभी दूसरी तरफ से अदिति की टूटी आवाज आती है, भाई मुँह मुझे आपसे कुछ के कहना है। रुद्र ने आदित्य को देखा, आदित्य ने उसे कुछ इशारा किया तो रुद्र ने कहा, अदी बेटा घबराओ नहीं, मैं एक इम्पोर्टेंट काम रहा हूँ, आपको एक एड्रेस भेजता हूँ, आप आ जाओ, मैं आज रात घर नहीं जाने वाला। अदिति ने एड्रेस नोट कर लिया और उस पते के लिए निकल गई। वही कोई था जो अदिति को जाते हुए देख रहा था। अब आगे थोड़ी देर बाद अदिति एक फार्म हाउस के सामने खड़ी थी। नेम प्लेट पर लिखा था रायजादा हाउस। अदिति आगे बढ़ के गार्ड को एक कार्ड दिखाती है जिस पर रुद्र के सिग्नेचर थे और असर का लोगो था। गार्ड्स उस कार्ड को देखकर अदिति को अंदर आने की परमिशन दे देता है। अदिति अंदर आती है तो वो तो एक पल के लिए घर की खूबसूरती में खोसी जाती है। उसकी नज़र सामने सोफे पर बैठी एक लड़की पर जाती है जो अपने हाथ में एक मोटी सी बुक पकड़े उसमें घुसी हुई उसे पढ़ रही थी। उस लड़की के लंबे रेशमी बाल उसके चेहरे को हल्का ढक रहे थे। वो लड़की एक ढीला ढाला ब्लू अनारकली सूट पहने बैठी थी। अदिति तो उस लड़की की खूबसूरती में खोसी जाती है। तभी उस लड़की की नज़र अदिति पर जाती है। उस लड़की ने अदिति से पूछा, जी आप कौन? अदिति ने खोए हुए ही जवाब दिया, अदिति चौधरी, आदित्य सर के दोस्त रुद्र चौधरी की बहन। अदिति खोई हुई थी क्योंकि ये लड़की उसे बहुत जानी पहचानी लग रही थी, पर कौन थी ये अदिति को याद नहीं। तभी उस लड़की ने कहा, अदिति आप बैठ जाएं, अपना ही घर समझे। अदिति उस लड़की के पास जाती है तो वो लड़की उसे बैठने का इशारा करती है तो अदिति बैठ जाती है। तभी उस लड़की ने कहा, हेलो मैं स्नेहा हूँ, स्नेहा स्नेहा आदित्य रायजादा। स्नेहा को टोकते हुए एक रोबदार आवाज आती है। स्नेहा और अदिति दोनों दरवाजे की तरफ देखती हैं जहां आदित्य, वीर, रुद्र, अयांश और वंश खड़ा था। स्नेहा ने वंश को देखा तो मुस्कुराकर पूछा, वंश भाई कैसे हो आप? वंश स्नेहा के पास आया और उसके सर पर प्यार से हाथ फेर कर बोला, मैं तो ठीक हूँ बच्चा, पर आपने इस लड़के लिए खुद को क्यों तकलीफ दी? हम लोग थे ना, एक बार आप बताते हम इसकी जम के धुलाई करते। वंश की बात पर स्नेहा ने मासूम सा मुंह बना लिया, पर आदित्य वंश को घूरने लगा। उसने मुंह बनाकर कहा, यार तुम लोग मेरे भाई हो या दुश्मन, जब देखो तब मेरी बीवी को छीन के ले जाने की बात करते हो, यार मेरी बीवी है वो। इतना कहकर आदित्य स्नेहा के सर से वंश के हाथ को हटा देता है। वंश ने अपनी गर्दन नामे हिलाते हुए कहा, जलनखोर इंसान। रुद्र ने भी स्नेहा को उसका हाल चाल पूछा। आज स्नेहा पहली बार रुद्र से मिल रही थी। थोड़ी देर बाद आदित्य स्नेहा को गोद में लेकर कमरे में आ जाता है।
इस बीच अदिति पर किसी का ध्यान नहीं गया था। अदिति ने जब वंश को देखा उसे ना चाहते हुए भी वो रात याद आने लगी। उसके आंखें नम हो गईं। वंश ने अब तक अदिति को नहीं देखा था। रुद्र ने अदिति को देखा जिसकी आंखों में नमी थी। रुद्र ने पूछा, अदि बेटा क्या हुआ आपको? वो उसके सर को चूम लेता है। वंश ने अब जाकर गौर किया, वह कोई और भी ही। अदिति के गले से आवाज नहीं निकल रही थी। रुद्र ने उसे शांत करवाते हुए छाया से कहा, अदिति को अंदर ले जाओ और अदि बेटा हम आपसे डिनर के बाद बात करेंगे। अदिति ने अपना सर हाँ में हिला दिया। सभी अपने अपने कमरे में चले गए। छाया ने अदिति को कुछ कपड़े दे दिए जो कि अदिति के लिए ही मंगवाए गए थे। अदिति फ्रेश होकर कपड़े चेंज करने लगती है। उसे प्यास लगी थी पर उसने देखा जग खाली है। वो बाहर झांकी पर वहाँ कोई नहीं था। अदिति ने खुद ही किचन से पानी लाने का सोचा और चली गई। वंश भी अपने कमरे से बाहर रुद्र के कमरे की ओर जा रहा था। उसका पूरा ध्यान फोन पर था। अदिति अपना सर नीचे झुकाए चल रही थी। वो दोनों गलियारे से गुजर रहे थे। दोनों ने एक दूसरे को नहीं देखा था। तभी अचानक अदिति का पैर कापेट में उलझ जाता है और वो सामने से आते किसी इंसान पर गिर जाती है। अदिति गिरती उससे पहले ही किसी ने उसे संभाल लिया। अदिति ने अपनी आंखें कसके बंद कर ली थी। अदिति को जब महसूस हुआ वो किसी की बाहों में है तब उसने अपनी नज़र उठा के देखा तो उसकी आंखें फैल गई। ये वही शख्स था जिसने उसके आत्मा सम्मान को ठेस पहुंचाई थी। ये वही शख्स था जिसकी बाहों में अदिति थी उस काली रात में, जिस रात को वो अपने मन से मिटा देना चाहती थी। हाँ, ये वंश था। वंश की नजरें अदिति को देखकर गहरी हो गई। अदिति ही वो लड़की है जिसने वंश को मजबूर किया था उस रात को अपने साथ अपनी मनमानी करने के लिए। वंश अदिति से पहले सानवी के इतने करीब नहीं गया था। वो सानवी से बेइंतहा मोहब्बत करता था। अदिति की वजह से ही वंश को लग रहा था उसने सानवी के गायब हो जाने पर उसे चीट किया है, पर वंश को ये नहीं पता था कि अदिति भी मजबूर थी उस रात। वंश को लगा था अदिति कोई रैंडम लड़की है जो अयाशी के लिए अपनी इच्छा पूरी की है। वंश का चेहरा गुस्से में तप रहा था। फिर से एक बार उसके जख्म ताज़ा हो गए। उसका दिमाग उसे कह रहा था ये वही है जिसके लिए उसने अपने प्यार को धोखा दे दिया, अनजाने में ही सही। वंश ने अदिति हो दीवार से सटा दिया और उसका गला दबाने लगा। अदिति की आंखें बाहर आ गई। वो झटपटाने लगी पर वंश की पकड़ से ना छूट पाई। वंश ने दांत पीसकर कहा, ये तुम फिर से आ गई, अब सीधा मेरे घर पर। कौन हो तुम? पैसे चाहिए तुम्हें, क्यों आई हो? वंश की पकड़ ज्यादा मजबूत नहीं थी कि अदिति की सांस फूल जाए, पर उसकी आवाज दब चुकी थी। उसका चेहरा लाल पड़ चुका था। वंश ने जब उसे कोई आवाज नहीं देते देखा तो उसने गुस्से में कहा, स्पीक अप।
आदिति ने बहुत मुश्किल से कहा रुद्र। वंश को अब जाकर एहसास हुआ कि वो गुस्से में पागल हुए क्या कर था। उसने अदिति को छोड़ दिया और अदिति धम से जमीन पर बैठ गई। वो लंबी लंबी सांस खींच रही थी। वंश ने उसके पास ही दीवार पर एक लात मारी और वहां से चला गया। अदिति की आंखों से आंसू गिरने लगे। थोड़ी देर बाद वो थोड़ा नॉर्मल हुई और नीचे चली गई, क्योंकि सबको डिनर के लिए बुलाया जा रहा था। सब लोग टेबल पर आते हैं। अदिति, रुद्र, शिवी, अयांश, आदित्य, स्नेहा, वंशवीर बैठे थे। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।